अपनी उम्र के 92 साल पूरा कर चुका कोई अरब पती, अमेरिका के एक सारवजनिक मंच से जब अखंड भारत के अंदरूनी मामलों में दखल देने वाला कोई बयान देगा, तो जरा सोचिए कि क्या उसकी आर्थी उतारी जाएगी? कताई नहीं, बलकि पुर्जोर तरीकले से उसकी मजम्मत होगी, उसे करारा जवाब मिलेगा हमारे देश में बहुत सारे ऐसे निजी समू है, जिनका कारोबार कई अर्मों रुपयों का है उन्हीं मैं से एक अडानी समू भी है, जिसके शेयरों में अचानक आई जबरदस्त गिरावट ने स्टॉक एक्स्चेंज में भारी उथल पुथल मचा रखी थी व्यापार और व्यवसाय में उतार चड़ाव लाजमी है, ऐसा माना जाता है लेकिन देश के अंदरूनी मामले में किसी भी विदेशी व्यक्ति को बयान देने का कोई अधिकार नहीं है और उल जलूल बयान देकर जॉर्ज सुरोस ने भी यही गलती कर दी 92 साल के जॉर्ज सुरोस अमेरिका की मशूर इंवेस्टमेंट कमपनी सुरोस फंड मैनेजमेंट LLC के फाउंडर है जिसकी कुल नेट वर्थ 8.5 बिल्यान यूएस डॉलर यानी 7410 करोड रुपाए है जॉर्ज सुरोस की ताकत उनका पैसा नहीं बलकि उनका NGO है जिसकी मदद से वो पहले भी बहुत सारे देशों को अस्थिर कर चुकी है लेकिन पिछले कुछ सालों से जॉर्ज सुरोस के निशाने पर भारत है जॉर्ज सुरोस के फाउंडेशन का हेड़कॉर्टर नियू यू यॉक में है और 60 से ज़्यादा देशों में सक्रिया है बुद्धी जीवियों और मीडिया नेटवर्क के अलावा जॉर्ज सुरोस की ओपन सोसाइटी फाउंडेशन ने भारत में बड़ी संख्या में संगठनों को फंड मोहिया करवाया है 2016 में ओपन सोसाइटी फाउंडेशन को भारत सरकार द्वारा निगरानी सूची में रखे जाने से उसे एक बड़ा जटका जरूर लगा लेकिन उसकी हरकतें कम नहीं हुई आपको बता दें कि जॉर्ज सोरोस के NGO कनेक्शन PFI जैसे इसलामिक कटर संगठन अर्बन नकसल, क्रिश्चिन मिशनरी, बुद्धी जीवी और पत्रकारों से हैं जिन्हें भारत का लोगतंत्र हमेशा खत्रे में ही दिखाई देता है इस प्रोपगेंडा टीम की नियत का अंदाज आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि जब पूरा विश्व वैश्विक महामारी कोरोना की चपेट में था तो भारत में बनी कोविट वैक्सीन पर इन्हें विश्वास नहीं था कहा जाता है कि जॉर्ज सौरास के एन्जियो कितार कॉंग्रेस पार्टी से भी जोड़े हुए हैं वर्ष 2016 में भारत सरकार ने गयर कानूनी फंडिंग को रोकने के लिए कई एन्जियो को अपनी वाच लिस्ट में डाल दिया था जिसका मतलब ये था कि ये एन्जियो गयर कानूनी तरीके से भारत में अलग-अलग संस्थाओं को फंडिंग कर रहे हैं इसलिए इसे वाच लिस्ट में डाला गया जिसके बाद कोई भी फंडिंग बिना भारत सरकार की मन्जूरी के रेलीज नहीं हो पाई की जिस एन्जियो को जोर्ज स्वरोस की संस्था फंडिंग करती थी इस पर विराम लगने के बाद स्वरोस की टीम ने कई और तरह के हत्खंडे अपनाने शुरू कर दिये और बुद्धी जीवियों, पत्रकारों और गयर सरकारी संगठनों का एक पूरा नेटवर्क खड़ा कर दिया जिसका काम ही विशेश रूप से प्रधानमंतरी नरींद्र मोदी की नेतरत्ववाली सरकार का विरोध करना था आपको बतादें कि अपने भारत विरोधी एजिंडे को आगे बढ़ाने के लिए जॉर्ज सरोस ने अपने ओपन सोसाइटी फाउंडेशन के जरिये 1999 में भारती संस्थानों में अध्यन और अनुसंधान को आगे बढ़ाने के लिए चात्र वृत्ती और फैलोशिप की पेशकर करके भारत में अपने पाउंपसारना शुरू किया था जिसके बाद परोपकारी गदलिधियों को चलाने के नाम पर सोरोस के निक्रित्व में वामपंथी अंतर राश्ट्रे संगठन ने भारत के भीतर सक्रिय भारत विरूधी तत्वों को समर्थन देकर देश भर में अपना जाल पहलाना शुरू कर दिया लेकिन पिछले कुछी दशकों में जॉर्ज सोरोस ने समय समय पर भारत में सरकार के खिलाफ प्रोपेजंडा पहलाने का काम किया The man who broke the bank of England, a man who is known and designated so by a nation as an economic war criminal, has now pronounced his desire to break the Indian democracy. As you all know, George Soros, an international entrepreneur who hedges bets against many countries, has now declared his ill intentions to intervene in the democratic processes of India. अब ऐसे संगठनों और परिस्थितियों से कैसे निप्टा जाए ये देश की मोदी सरकार बखुभी जानती है हंगरी में पैदा होकर अमेरिकी नागरेक बने जॉर्ज बेशक और वों की संपत्ति के मालिक हैं लेकिन वे अकसर विवादों में ही रहे हैं क्योंकि उन पर कुछ देशों की सरकारों को अस्थिर करने के लिए साजिश रचनी के आरोप पहले भी लगते रहे हैं। इसलिए जब अमेरिका के एक सारवजनिक मंच से मोदी सरकार के खिलाफ उन्होंने बयान दिया तो देश की नरेंद्र मोदी सरकार ने भी बेहत गंभीरता से उसी अंदाज में जवाब दिया जिसके लायक जॉर्च सोरोस थे विरो रेपोर्ट सूर्या समाचार